असलामलेकुल वीवर्स कैसे हैं आप सब लोग आप देख रहे हैं फूड मैप आज में आपकी लाई हूं नहा है ती असान तरीकी से बनने वाली खस्ता कचोरी की रेसिपी इसको बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है तो चलिए जली से बनाना शुरू करते हैं अगर अगर आपको अजवाइन का टेस्ट नहीं पसंद तो आप इसकी जगब तो बड़ा साजीराइड कर लीजिएगा अब हम इन सारी चीज़ों को हाथ से मिक्स कर देंगे इसके बाद इसमें शामिल कर देंगे तीन काने की चमच ओल और इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स करन है के इसको हमने इस तरह हातों से अच्छे से मसल मसल करना है ताकि मुट्छी में तरह से इकथा हो जाया कट इदीखिए है अब हम स्में शामिल कर देंगे पानी पानी हमें क्थोड़ा-थोड़ा करके अड़ करेंगे इसकी सॉफ्ट से डिणो ट्यार कर लेनी है तो यह देखें अब हम इसको काउंटर पर निकाल लेंगे और इसको इस तरह हाथों के मदद से इस तरह स्ट्रेच करकर के इसको डो को गून लेंगे तक यह अच्छे से सॉफ्ट हो जाए जितना अच्छे तरी किसम इसको गून देंगे उतनी ही अच्छी हमारी कुछ और इस किसी भी क्लिंग रैप वगारा से कवर कर देंगे आप चाहें तो किचन टावल से भी कवर करके रख सकते हैं तक रीबन 30 मिनट के लिए हम इसको रेश्टर देंगे तो अब हम इसके लिए बनाएंगे मज़दार सी फिलिंग तो यहां पर मैंने लिया है तीन खाने के चमच के हुआ प्यास तो हमने इसको हाई फ्लेम के उपर ही फ्राइ करना है जिब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहां हो जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार बारी कटी हुए हारी मिर्चे और इनको भी समें हलका सा भून लेंगे अब हम इसमें शामिल कर देंगे 300 ग्राम चिकन का कीमा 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 कीम मिक्स करेंगे चमच कोटी वी सुर्ख मिर्च, आदा चाय का चमच में डाल देंगे पिसी हुई काली मिर्च, एक चुथाई चमच में डाल देंगे धनिया पाउडर, इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें शामिल कर देंगे आदा कप के करीब पानी और इसको अच्छे से इसमें जमच चलाने के बाद कवर करके रख देंगे पान से चे मिनट के लिए ताके चीजों कीमा है वो अच्छे से गल जाए और पानी भी हमारा खुश्क हो जाए तो इसको पकते हुए तक पान शे मिनट हो गए हैं अब हम इसे चेक करेंगे तो यह देखें पानी सारा खुश्क हो चुका है और कीमा भी हमारा गल चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे आदा चाय का चमच पिसा हुआ करम मसाला और थोड़ा सा भारीक कर तहरा धनिया और इन दोनों चीजों को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे तो लिजी फिलिंग हमारी त्यार है अब हम इसके बाद फ्लेम आफ कर देंगे और इसको ठंड इस तरह से पेड़े बना कर रखते जाएंगे पेड़े हमने त्यार कर लिए हैं अब हम इनको साइट पर रखेंगे और यहां पर अबने लिया है तीन खाने के चमच घी आपने घी का ही उज करना है इसमें डाल देंगे दो खाने के चमच मैदा और इन दोनों चीजों को अ मैदे बना कर लगा कर लेंगे आपने आप्ने यहां पर इसमाल भीर को बिल्कुल नहीं करना ग सब् Baptist से सब्सक्राइब हुआ हैं कि इस तो हम ऐसे कट यो इस तरह भारी किस्थ तरह से रूल करेंगे से बहुत जियुदा बढ़ा-बढ़ा जाना है और कोन की शकल देनी है यह देखें तो अब हम इसको इस तरह से निचली साइड पर रखेंगे और इस तरह दबाते जाएंगे तो यह देखें इस तरह से हमने इसको प्रेस कर देना है और इसके सारे पेड़े बना के इस तरह रखते जाने है में सारे पेड़ी इस तरह तरह तयार के लिए हैं तो यह दिखें जो लेर्ज़ वाली साइड है इसको मैंने इस तरह नीचए रख लिया है है और हाथ की मदद से इसको हलका था प्रेस करूंगी अब हम इसके पर थोड़ा सा मैदर डस्क करेंगे और बेलिन की मदद से इसको हलका सा बेल लेंगे तो अब हम इसके उपर रख देंगे फिलिंग जो हमने त्यार की थी आपने ख्याल लखना है फिलिंग बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए गरम नहीं होनी चाहिए तो हम तकरीबन दो खाने के चमच के क्रीब इसमें फिलिंग डाल देंगे अब हम इसकी साइडों से इसको उठाएंगे इस तरह से ये देखें इस तरह और हमने जो इसके किनारे हैं उनको आपस में हलका हलका इस तरह से प्रेस कर देना है हमने बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना इनको एक जगा पर बसा दोनों साइडों के किनारे जो है इनको इस तरह हलका हलका दबाने के बाद इस तरह से प्रेस कर देना है तो यह हमारी कचोरी त्यार हो गई है तो यहां पर हमने ओयल गरंक लेंने कःफ़ी रख दिया था आपने खिया लखना है कि ऑई बहुत ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए बस हलका सा गरम होना चाहिए ये इसकी में टिप है अगर बहुत ज़दा गरम होगा तो हमारी जो कचोरिया है बहुत ही जल्दी से नीचे से जल जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी तो हमने इनको बहुत ही हलके गरम ऑईल में डालना है और बिल्कुल हलकी आंच पर इनको फ्राइब करना है इनको एक साइट से पकते हुए कम से कम 10-15 मिनट लगेंगे तो यह देखें इसको पकते हुए तो क्रीबन 15 मिनट हो गए है और कि इतने अच्छे से फूल गई है अब हम इनकी साइट चेंज कर देंगे कि कितना प्यारा कलर आया है इन पर माशा तो क्रीबन इनको त्यार होने में 25-30 मिनट लग जाते हैं एक दफा में अगर आप इसमें सेकिंड बैज कचोरियों का फ्राइब करेंगे तो आप ऑईल को थोड़ा ठंडा होने दीजिएगा उसके बाद इसमें कचोरियां एड़ कीजिएगा अब हम इनको निकाल के किसी टाफल पर या टीशू पर लख लेंगे ते लीजिएँ अगए हमारी बहुत भुत इस ब़द्ध सी कचोरियां बनके त्यार हैं और मैं आपको च效 करते हूं कि यह कि तनी खस्ता बनी है आज हमारी लिशा गNewर सब्सक्राइब हुर और अजाम काउप आफे अजय झाल झाल